microsoft excel में आज हम सीखेंगे excel के अंदर EMI कैसे निकालते हैं किसी भी चीज़ का। जब भी आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन तो उसका जो है EMI आपको निकालना पड़ता है। तो वो मैं आज आपको बताऊंगा कि excel के अंदर आप जो है आसानी से EMI कैसे निकाल सकते हैं। यह है पार्ट फिफ्टीन। आप देख रहे हैं Subjectgo, मैं हूं राजकुमार सिंह। तो आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं EMI के बारे में। तो यहाँ पे excel सीट में देख सकते हैं दो प्रोडक्ट मैंने चुना है। यहाँ पे एक लैपटॉप है और एक Mobile है। सबसे पहले बात करते हैं लैपटॉप के बारे में। तो लैपटॉप का जो प्राइस है, कीमत है, वो है पैंसठ हज़ार। मान के चलते हैं पैंसठ हज़ार का आपने कोई लैपटॉप खरीदा है, ठीक है, ऑनलाइन या ऑफलाइन। तो क्या होगा उसका, पैंसठ हज़ार यहाँ पे लिखा हुआ है और इंटरेस्ट जो है वो जीरो परसेंट इसमें मिला है आपको, जीरो परसेंट लगा है और टाइम मिला है आपको छः महीने, यानी कि छः महीने में आपको जो है पैंसठ हज़ार रुपये देना है। और ये EMI मिला है Installment पे। Installment क्या होता है, जिसमें कि आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं और एक बार उसका पूरा पैसा नहीं देना होता है, धीरे धीरे करके आप जो है उसको पेमेंट करते हैं, तो उसे हम जो है EMI कहते हैं, Installment. तो EMI का फुल फॉर्म होता है इक्वेटेड Monthly Installment, ठीक, EMI का फुल फॉर्म है। अब बात करते हैं यहाँ पे जो ये है प्राइस, जो मेन प्राइस होता है उसको क्या कहते हैं, पीवी कहते हैं, यानी कि प्रेजेंट वैल्यू कहते हैं। तो EMI में कुछ चीज़ें होता है जिसे सबसे पहले समझ लेते हैं। पहला होता है इंटरेस्ट रेट, दूसरा होता है एन पर, यानी कि नंबर ऑफ पेमेंट, कितने महीने में आपको पेमेंट करना है पूरा। उसके बाद एक होता है पीवी, यानी कि प्रेजेंट वैल्यू। तो प्रेजेंट वैल्यू आपका ये हो गया, ठीक है, टाइम जो है आपका ये हो गया छः महीने, ये टाइम पीरियड, और इंटरेस्ट रेट आपका ये हो गया जीरो परसेंट पे, यानी कि पैंसठ हज़ार का लैपटॉप आपने लिया है लेकिन इंटरेस्ट रेट उसमें जीरो परसेंट है, आपसे कोई भी ज़्यादा पैसा नहीं लिया जाएगा, सिर्फ पैंसठ हज़ार ही आपको जो है चुकाना है, इसमें देना है। तो अब इसका जो है यहाँ पे EMI निकाला हुआ है, देख सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला आप लगाएंगे इक्वल पीएमटी यहाँ पे लिखेंगे और उसके बाद सेलेक्ट करेंगे वैल्यू। सबसे पहले कौन सा वैल्यू लिया गया है, सी नाइन। अब सी ये है कॉलम और नाइन कौन सा हो गया आपका ये, यानी कि पहले इंटरेस्ट लेंगे, उसके बाद इसको जो है डिवाइड कर देंगे ट्वेल्व से, यानी कि बारह से डिवाइड करना होगा क्योंकि हम मंथली निकाल रहे हैं और ये यहाँ पे ईयर, पूरा ईयर का दिया हुआ है। तो मंथली जो है निकालने के लिए आपको बारह से डिवाइड करना होता है, ये जो इंटरेस्ट रेट होता है इसको हमेशा ये ध्यान रखना है आपको। उसके बाद कोमा लगाएंगे और उसके बाद आपको लेना है क्या, टाइम पीरियड लेना है। ये टाइम पीरियड हो गया छः। इसको लेने के बाद आप क्या करेंगे, पीवी लेंगे, यानी कि प्रेजेंट वैल्यू आपका कितना है वो लेंगे यहाँ पे सिंपल, और उसके बाद एंटर करेंगे तो ये निकल के आ जाएगा। यहाँ पे चेक करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लगाएंगे इक्वल, इक्वल लगाने के बाद यहाँ पे टाइप करेंगे पीएमटी, ये हमने सेलेक्ट किया फॉर्मूला। सबसे पहले ये पूछ रहा है रेट, रेट यानी कि इंटरेस्ट रेट, ये हो गया आपका इंटरेस्ट रेट। इसको डिवाइड कर देना है आपको ट्वेल्व से। उसके बाद कोमा एन पर, एन पर क्या होता है, नंबर ऑफ पेमेंट, यानी कि कितने दिन में पेमेंट आपको देना है। तो मैंने कहा छः महीने में मुझे टाइम मिला है छः महीने का। उसके बाद कोमा, उसके बाद यहाँ पे आ गया पीवी, देख सकते हैं नीचे पीवी हाईलाइट हो गया। पीवी मतलब प्रेजेंट वैल्यू, यानी कि पूरा कीमत कितना है। तो पूरा कीमत जो है वो है पैंसठ हज़ार। इसे सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और एंटर कर देंगे। तो यहाँ पे ये वैल्यू देख सकते हैं निकल के आ गया। अब ये वैल्यू जो निकल के आता है वो आपके excel सीट में देखेंगे तो कुछ इस तरह से होगा।
डॉलर का साइन लगा होगा इस तरह से। तो बस साइन अलग होता है, बाकी चीज़ें जो है ठीक ठाक निकल के आता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये डॉलर का जो साइन है इसको हटाना है। हटाएंगे कैसे, इस पर क्लिक करके यहाँ पे जाएंगे, देखिए नंबर ब्लॉक में, और यहाँ पे जाके आप लेंगे जनरल। जनरल कर देंगे तो यहाँ पे जो है वो तो हट जाएगा डॉलर का साइन, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आ गया माइनस में वैल्यू। अब माइनस के वैल्यू को प्लस में बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे जो पीवी वाला वैल्यू है यहाँ पे आपको माइनस लगाना है। यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ पे ये जो पीवी वाला वैल्यू है इसमें यहाँ पे माइनस लगा देंगे और एंटर कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक प्लस में हो जाएगा, लेकिन डॉलर का साइन फिर से आ जाता है। तो फिर यहाँ पे जाके आप जो है डॉलर के साइन को हटा सकते हैं। उसके बाद ये यहाँ पे आ गया। अब मुझे इतने पॉइंट के बाद की वैल्यू नहीं चाहिए, पॉइंट के बाद मुझे केवल दो वैल्यू चाहिए। मैंने दो वैल्यू लिया पॉइंट के बाद थ्री थ्री, बस ये हो गया दस हज़ार आठ सौ तैंतीस छः महीने में। तो ये पूरा कीमत यहाँ पे हो जाएगा इसका पूरा कंप्लीट। चेक कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं करूँगा इक्वल मल्टीप्लाई, इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं किसको, छः से। तो देख लेते हैं पैंसठ हज़ार निकलना चाहिए। देखिए पैंसठ हज़ार निकल के आ गया। तो यानी कि छः महीने में आपका जो है ये पूरा Installment हो जाएगा कंप्लीट, EMI कंप्लीट हो जाएगा। हर महीने आपको किस्त जाएगा कितने का, दस हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपये का। तो ये आप जो है इस तरह से निकाल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि अगर जीरो परसेंट की जगह इंटरेस्ट रेट पाँच, दस या छः परसेंट हो तो कैसे निकालेंगे। तो उसके लिए भी देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक Mobile आपने लिया है किसी ब्रांड का, पचास हज़ार का Mobile है और Mobile का कीमत तो पचास हज़ार है, लेकिन इस पे इंटरेस्ट रेट छः परसेंट लगा है और टाइम पीरियड मिला आपको तीन महीने। तीन महीने में आपको जो है पूरा कंप्लीट करना है, पूरा पैसा दे देना है उसको। तो कैसे निकालेंगे, इसका भी लिखेंगे इक्वल पी एम टी, उसके बाद टैब दबा के फॉर्मूला लेंगे रेट। रेट कौन सा है आपका, ये इंटरेस्ट रेट, ये कहलाता है इंटरेस्ट रेट। इसको डिवाइड कर देंगे हम बारह से, क्योंकि मंथली निकालना है हमें, और ये यहाँ पे ईयर का दिया हुआ है एक साल का। तो ईयर को जो हम कन्वर्ट करेंगे मंथली में, तो मंथली में मंथ में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, बारह से डिवाइड करना पड़ता है। उसके बाद कोमा लगाएंगे एन पर। एन पर का क्या मतलब है, नंबर ऑफ पेमेंट, यानी कि कितने दिन में पेमेंट आपको देना है। तो मैंने यहाँ पे चुना तीन महीने में, कोमा, उसके बाद पीवी प्रेजेंट वैल्यू कितना है, यानी कि मेन प्राइस कितना है, पचास हज़ार है। सेलेक्ट करके ब्रैकेट क्लोज और एंटर। ये यहाँ पे निकल के आ गया सोलह हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपये। अब यहाँ पे ये डॉलर में है तो मैं क्या करूँगा, डॉलर के साइन को हटाऊंगा। तो डॉलर के साइन को यहाँ पे मैं हटा देता हूँ। यहाँ पे जनरल करेंगे, जैसे ही डॉलर का साइन हटेगा ये वैल्यू माइनस में हो जाएगा। अब इसे प्लस में हमें यहाँ पे शो करना है, तो प्लस में डबल क्लिक करेंगे इस पर, यहाँ पे डबल क्लिक कर सकते हैं, या आप क्या करेंगे सिंपल इस पर क्लिक करके यहाँ पे भी फॉर्मूला में चेंजेस कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके। तो मैं यहाँ पे करता हूँ जनरल, उसके बाद यहाँ पे मैं लगा देता हूँ ये पीवी वाले वैल्यू से पहले यहाँ पे लगा देंगे, यहाँ पे लगा देंगे पीवी वाले वैल्यू में यहाँ पे माइनस, शुरू में माइनस लगा देंगे, लास्ट में क्लिक करके एंटर कर देंगे। तो ये वैल्यू जो है यहाँ पे डॉलर में दिखा रहा है, जनरल करेंगे ये प्लस में यहाँ पे बन गया। और पॉइंट के बाद मुझे यहाँ पे चार वैल्यू दिखा रहा है, यानी कि चार नंबर, तो मुझे जो है दो देखना है, केवल दो। तो सोलह हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपये इकसठ पैसे। अब यहाँ पे कैलकुलेट करके देख लेते हैं कि इसमें इंटरेस्ट जो है वो हमारा कितने का जा रहा है, यानी कि पचास हज़ार तो हम दे ही रहे हैं, लेकिन छः परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट सिर्फ कितना हो जाता है। तो उसके लिए सिंपल है, यहाँ पे लगाएंगे इक्वल, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई का साइन देके कीबोर्ड से, और कर देंगे इस वैल्यू को सेलेक्ट और एंटर। तो पचास हज़ार पाँच सौ। तो टोटल जो है मोबाइल का कीमत हम तीन महीने में इतना पेमेंट कर रहे हैं, जबकि पचास हज़ार का मोबाइल था लेकिन हमें इतना पेमेंट करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि छः परसेंट का इस पर इंटरेस्ट रेट भी लग गया। अब हमें पता कैसे चलेगा कि हम मेन पैसा कितना दे रहे हैं, यानी कि मोबाइल का कीमत कितना दे रहे हैं और इंटरेस्ट रेट इसमें कितना ज़्यादा जा रहा है। तो उसे पता करने का तरीका है, आप यहाँ पे करेंगे इक्वल और ये जो वैल्यू निकाला है आपने टोटल, इसको इसमें से माइनस कर देंगे, इस वैल्यू को इसको माइनस कर देंगे तो निकल के आ गया पाँच सौ एक रुपये आप जो है सिर्फ इंटरेस्ट इसमें पेमेंट कर रहे हैं, यानी कि पाँच सौ एक रुपये आपका ज़्यादा जा रहा है, क्योंकि जीरो परसेंट इंटरेस्ट तो मिला नहीं आपको, छः परसेंट का इंटरेस्ट यहाँ पे लग गया है आपका, तो इसलिए पाँच सौ एक रुपये जो है ज़्यादा जा रहा है। तो इस तरह से आप जो एक्सेल के अंदर आसानी से EMI निकाल सकते हैं। तो अब आप जो है EMI आसानी से निकाल सकते हैं। ध्यान रखना है आपको, EMI निकालते समय आपको जो है इंटरेस्ट रेट को हमेशा बारह से डिवाइड करना पड़ेगा अगर आप मंथली निकालना चाहते हैं। और इंटरेस्ट पता करने के लिए आप जो है टोटल वैल्यू में से पीवी को माइनस करके पता कर सकते हैं। इसी तरह की एक्सेल के और फॉर्मूले के बारे में मैं जो आपको नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊंगा। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की और भी वीडियो देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने Subjectgo चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा के Subjectgo चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साइड में दिए बेल आइकन भी दबा दीजिए। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहिए Subjectgo और सीखते रहिए।